नमस्कार, आज सवालों से घोटालेबाज Bollywood को सुलगाएँगे, जहाँ मोदी सरकार ने ऐसा एक्शन लिया है कि बड़े-बड़े एक्टर्स भाग खड़े हुए हैं। बड़ी खबर ये आ रही है कि नेताओं के बाद केंद्रीय जाँच एजेंसियों ने अभिनेताओं पर नकेल कसी है। टी सीरीज से जुड़े प्रोड्यूसर Vinod Bhanushali और Bollywood के कई बड़े प्रोड्यूसर्स के ठिकानों पर आयकर विभाग की ताबड़तोड़ छापेमारी की है। इस छापेमारी से Bollywood में तहलका मच गया है, क्योंकि आयकर विभाग को चोरी के ऐसे सबूत हाथ लगे हैं जिससे रडार पर कई बड़े स्टार्स आने वाले हैं। Bollywood के घोटाले का खुलासे पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं।
आयकर विभाग ने Bollywood में क्यों की छापेमारी? Bollywood के कितने प्रोड्यूसर्स पर हुआ एक्शन? क्या आईटी टीम टैक्स चोरी मामले में करेगी गिरफ्तारी? कितने एक्टर्स तक पहुंचेगी जाँच की आँच?
इन सवालों ने Bollywood का सियासी पारा हाई कर दिया है, क्योंकि एक बार फिर Bollywood से बड़ा घोटाला और बड़े-बड़े अभिनेताओं का काला धंधा बाहर आने वाला है। दरअसल Bollywood में यह छापेमारी टैक्स चोरी के आरोप में की गई है। प्रोडक्शन हाउस Pen के Jayantilal Gada के ठिकानों पर भी income tax raid की है। सभी पर टैक्स में गड़बड़ी का आरोप है। तो वही Vinod Bhanushali की कंपनी देश की शीर्ष संगीत और प्रोडक्शन कंपनियों में से एक से पहले जुड़ी थी। हालाँकि कुछ वक्त पहले ही उन्होंने अपना प्रोडक्शन हाउस लॉन्च किया। बता दें कि Vinod Bhanushali छोटे-मोटे प्रोड्यूसर नहीं बल्कि काफी बड़े लेवल के प्रोड्यूसर हैं, जो कबीर सिंह, साहो, बाटला हाउस, थप्पड़ और तानाजी द अनसंग वॉरियर जैसी तमाम बड़ी फिल्मों के सह निर्माता रहे हैं। ऐसे में कहा जा रहा है कि उनके ठिकानों पर हुई इस छापेमारी में तमाम सबूत हाथ लगे हैं जो Vinod Bhanushali की मुश्किलें बढ़ा सकते हैं, क्योंकि पीएम मोदी का जाँच एजेंसियों को सख्त आदेश है कि घोटालों को बख्शा ना जाए, फिर चाहे कितना भी बड़ा नेता हो या अभिनेता ही क्यों ना हो, चुन चुन कर कार्रवाई की जाए। इसी का नतीजा है कि छापेमारी का अगला नंबर Bollywood में लगा है, जिसमें आयकर विभाग ने Pen स्टूडियो के प्रमोटर Jayantilal Gada के ऑफिस समेत घर पर भी छापेमारी की है। जल्द ही चोरी के मामले में गिरफ्तारी भी हो सकती है। आयकर विभाग की इस छापेमारी से चारों तरफ तहलका मच गया है। इससे पहले भी आयकर विभाग कई बार Bollywood की फेमस हस्तियों को रडार पर ले चुकी है। दरअसल Bollywood इंडस्ट्री ग्लैमर इंडस्ट्री के नाम से जानी जाती है, लेकिन इस इंडस्ट्री पर भी आईटी डिपार्टमेंट की अपनी नजर है। ऐसे में जब भी इस डिपार्टमेंट को किसी भी सेलेब पर शक होता है तो वो उनके घर पर रेड मार देती है। इंडस्ट्री के कई बड़े सितारे आईटी के निशाने पर आ चुके हैं।
इसकी वजह से ये सेलेब्स काफी समय तक चर्चा में बने हुए थे। तो चलिए अब उन एक्टर और एक्ट्रेस के बारे में बताते हैं जो आईटी विभाग के जाल में फंस चुके हैं। तो सबसे पहला नाम सामने आता है तापसी पन्नू का। Bollywood अभिनेत्री तापसी पन्नू अपनी फिल्में के अलावा अपने बयानों को लेकर काफी चर्चा में बनी रहती हैं। हमेशा लिबरल गैंग के साथ मिलकर कोई ना कोई तमाशा करती रहती हैं। ऐसे में तापसी पन्नू भी आयकर विभाग की रडार पर आ चुकी हैं। बता दें कि तापसी के घर पर भी इनकम टैक्स की रेड पड़ चुकी है। रिपोर्ट्स की माने तो ये रेड फैंटम फिल्म की टैक्स चोरी के सिलसिले में की गई थी। बाद में तापसी ने ट्वीट कर बताया था कि उन पर लगे सारे आरोप झूठे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। आयकर की रडार पर आने वाला दूसरा नाम कटरीना कैफ का है। चोरों के इस लिस्ट में कटरीना कैफ का भी नाम शुमार है। कटरीना भी आयकर विभाग के निशाने पर आ चुकी हैं। साल 2011 में टैक्स की जानकारी सही तरीके से नहीं दिए जाने पर कटरीना के घर income tax department की रेड पड़ी थी। इस रेड के कारण अभिनेत्री को काफी कानूनी पचड़ों में फंसना पड़ा था। आईटी विभाग ने एक्ट्रेस पर आय से अधिक संपत्ति रखने का आरोप लगाया था, लेकिन एक्ट्रेस ने इन सभी आरोपों को झूठा बताया था। इस मामले में कटरीना से काफी पूछताछ भी हुई थी। आयकर विभाग के कानूनी शिकंजे में फंसने वाला तीसरा नाम है प्रियंका चोपड़ा का। Bollywood ही नहीं हॉलीवुड में भी अपनी पहचान बनाने वाली प्रियंका चोपड़ा के घर भी इनकम टैक्स विभाग छापेमारी कर चुकी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक जब रेड पड़ी थी तब प्रियंका के पास लगभग 6 करोड़ की संपत्ति थी। बता दें कि इस रेड ने अच्छी खासी सुर्खियां बटोरी थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि उस वक्त अभिनेत्री के घर शाहिद कपूर मौजूद थे, जिसके बाद दोनों के अफेयर की खबर सुर्खियों में छा गई थी। इस मामले में प्रियंका चोपड़ा की काफी फजीहत भी हुई थी। वहीं खान गैंग भी आयकर विभाग की रडार पर आ चुकी है। सलमान खान पर भी आयकर विभाग ने नकेल कसी है। दरअसल Bollywood के भाईजान सलमान खान अपनी आगामी फिल्म किसी का भाई किसी की जान को लेकर चर्चा में चल रहे हैं। साल 2002 में सलमान खान के अलग-अलग जगहों पर मौजूद प्रॉपर्टीज पर रेड पड़ी थी। Mumbai में जहां-जहां सलमान खान की प्रॉपर्टी थी वहां-वहां आयकर विभाग ने तलाशी ली थी। यही नहीं, उनके पनवेल के घर पर भी इनकम टैक्स की रेड पड़ चुकी है। पुलिस ने उनके अलावा भाई सोहेल खान से भी इस मामले में पूछताछ की थी। इसके साथ ही शाहरुख खान भी आयकर विभाग के शिकंजे में फंस चुके हैं। Bollywood के किंग खान शाहरुख खान पर भी आयकर विभाग ने छापा मारा। आयकर विभाग ने Bollywood अभिनेता शाहरुख खान का अलीबाग स्थित डेजा व फार्म हाउस अनौपचारिक रूप से सीज कर दिया था। सिर्फ खान गैंग ही नहीं, तमाम अभिनेता और अभिनेत्री ऐसे हैं जिनके खिलाफ सेंट्रल एजेंसियों ने एक्शन दिया। कई लोगों की संपत्ति तक सील भी की गई, जिसमें शाहरुख खान का नाम भी शामिल है। ये लोग Bollywood के आड़ में नियमों से खिलवाड़ करते रंगे हाथों पकड़े गए और जांच एजेंसियों के शिकंजा कसने ने इनका काला चिट्ठा बाहर आ गया। इसी के साथ Bollywood की दमदार एक्ट्रेस रानी मुखर्जी भी आयकर विभाग के निशाने पर आ चुकी हैं।
साल 2000 में एक्ट्रेस का करियर काफी पीक पर था। Income Tax department ने एक्ट्रेस पर टैक्स चोरी के आरोप लगाए थे। दरअसल ब्लैक मनी होने के शक में आयकर विभाग ने एक्ट्रेस के घर पर छापा मारा था। रिपोर्ट्स के अनुसार इस छापेमारी एक्ट्रेस के घर के 12 लाख रुपए कैश बरामद किए गए थे। साथ ही संजय दत्त को भी आयकर विभाग अपनी रडार पर ले चुकी है। 2012 में संजय दत्त के घर पर भी आयकर विभाग ने रेड मारी थी। इस दौरान आईटी डिपार्टमेंट ने उनके घर 20 घंटे से ज्यादा समय तक तलाशी ली थी। दरअसल ऐसा कहा गया था कि एक्टर के पास कस्टम निर्मित घड़ियां हैं जो करोड़ों की कीमत में बताई जाती हैं। इस शक के आधार पर एक्टर के घर आयकर विभाग ने छापेमारी की थी। तो आयकर विभाग की नजर Bollywood के काले कारनामों पर हमेशा रहती है। तमाम एक्टर और एक्ट्रेस तो आयकर विभाग की रडार पर आ चुके हैं। आने वाले वक्त में प्रोड्यूसर की तिजोरी आयकर विभाग को चौंकाने वाली है, क्योंकि प्रोड्यूसर्स को आयकर विभाग ने अपनी रडार पर ले लिया है। तो एक तरफ आयकर विभाग ने Bollywood में तहलका मचा दिया है, तो दूसरी तरफ पुलिस ने सिंगर रैपर Honey Singh पर तगड़ा एक्शन लिया है। दरअसल Mumbai में बीकेसी पुलिस स्टेशन में विवेक रमन के एक व्यक्ति ने सिंगर और रैपर Honey Singh के खिलाफ लिखित शिकायत दर्ज कराई है। विवेक ने Honey Singh पर किडनैपिंग और मारपीट का मामला दर्ज कराया है। ये मामला पैसे की लेन देन से जुड़ा है। कहा जा रहा है कि विवेक ने फेस्टिविना नाम से एक इवेंट रखा था। Honey Singh इसमें परफॉर्म करने वाले थे। बाद में पैसों की गड़बड़ी के चलते विवेक ने इस कार्यक्रम को रद्द कर दिया। विवेक का आरोप है कि इसके बाद हनी और उनके साथियों ने उन्हें किडनैप किया और मारपीट की। विवेक रमन ने आरोप लगाया कि हनी और उनके लोगों ने Mumbai के सहार में स्थित होटल में बंदी बनाकर रखा और जहां उनके साथ मारपीट भी की गई। विवेक ने इन सभी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर गिरफ्तारी की मांग की है। अब इस पूरे मामले में Honey Singh का रिएक्शन आना बाकी है। अब इस पूरे मामले में Honey Singh का रिएक्शन आना बाकी है। Honey Singh का विवादों के साथ हमेशा से नाता रहा है। उनके ऊपर आरोप लगते रहे हैं कि वो अपने गानों में अश्लीलता को बढ़ावा देते हैं। इसके अलावा वो कुछ दिन नशे के चलते इंडस्ट्री से बाहर भी रहे थे। उनकी एक्स वाइफ शालिनी तलवार ने हनी के खिलाफ घरेलू हिंसा का मामला दर्ज कराया था। शालिनी ने हनी पर शारीरिक और मानसिक हिंसा का आरोप लगाया था। शालिनी ने आरोप लगाते हुए कहा था कि हनी इंटरनेशनल टूर पर जाने के बहाने दूसरी महिलाओं के साथ अवैध संबंध बनाते हैं। उन्होंने हनी से तलाक के एवज में 10 करोड़ रुपए मांगे थे। हालांकि मामला 1 करोड़ रुपए के एलिमनी के तौर पर जाकर फिक्स हुआ था। तो अब Bollywood में दंग फैलाने वाले लोगों पर तेजी से एक्शन शुरू हो गया है। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।